दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, दो दिन पहले फ्री स्टाइल कुश्ती की टीम ने सबसे ज़्यादा पॉइंट लेकर चैंपियंस ट्रॉफी पर कब्जा कर इतिहास रचा था। ऐसा ही कुछ होने वाला था आज, शायद अगर हमारी दो पहलवान चोटिल नहीं होती तो। चौथे दिन नीतिका पहलवान को सेमीफाइनल के लास्ट राउंड में चोट लगी थी, वो आज ब्रॉन्ज मेडल के लिए मुकाबला नहीं खेल पाई। और आज फिर से हर्षिता पहलवान को ब्रॉन्ज मेडल के लिए बाउट के दौरान दूसरे राउंड में हंगरी के पहलवान से चोट लग गई। एक बार तो पहलवान ने वापसी की, पर दोबारा दर्द इतना बढ़ गया कि उन्हें वापस लौटना पड़ा और वह मुकाबला हंगरी की पहलवान जीत गई। इस प्रकार भारत की महिला कुश्ती में पाँच मेडल आए, जिसमें तीन गोल्ड और दो ब्रॉन्ज थे। भारत शुरू में आज आधे दिन तक पॉइंट टेबल में टॉप पर रहा, पर ये दो मुकाबले नहीं होने के कारण यूएसए की टीम ने बाजी मार ली और भारत एक सौ उनतालीस पॉइंट के साथ दूसरे पायदान पर रहा। पहले पायदान पर एक सौ उनचास पॉइंट के साथ यूएसए की टीम रही, वहीं तीसरे पायदान पर एक सौ चौंतीस पॉइंट के साथ रशिया की टीम रही। धन्यवाद।